Hello everyone, welcome you all to Parcham classes. I am Janvi. हम कंटिन्यू कर रहे हैं अपनी ल्यूसेंट जनरल नॉलेज की एमसीक्यू सीरीज। सी, आप parcham के प्लेटफॉर्म पे अलग-अलग स्टैटिक के जो टॉपिक्स हैं वो अलग-अलग फैकल्टी से पढ़ते हो इन डिटेल। इस पर्टिकुलर सीरीज का जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो ये है कि आपकी प्रिपरेशन को, जो आपका नॉलेज है उसे हम एमसीक्यूज के फॉर्मेट में यहाँ पे प्रैक्टिस करें, सो that आपकी प्रिपरेशन जो है वो और स्ट्रांग हो जाए। जिन बच्चों के पास पीडीएफ बैंक है, इस लेक्चर की पीडीएफ पीडीएफ बैंक में ऑटोमेटिक वहां पे इंक्लूड कर दी जाएगी। स्टूडेंट्स को मैं बता दूं कि पीडीएफ बैंक के अंदर जितने भी यूट्यूब पे लेक्चर्स अवेलेबल हैं उन सारे लेक्चर्स की पीडीएफ यहाँ पे प्रोवाइड की जाती है। और दूसरा, आप हमारी वेबसाइट parcham classes dot in पर जाओ, वहां पर भी इस लेक्चर की पीडीएफ को अपलोड कर दिया गया है, वहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हो। सी, सबसे पहले हम डिस्कस करने वाले हैं general science. General science में भी हम बायोलॉजी सब्जेक्ट डिस्कस कर रहे हैं एंड बायो के अंदर हम जो टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं वो है क्लासिफिकेशन ऑफ प्लांट किंगडम। सबसे पहला यहाँ पे क्वेश्चन है हाइड्रोफाइट्स are. तो हाइड्रोफाइट्स क्या होते हैं? तो देखो, ये एक्वेटिक प्लांट होते हैं। अगर हम देखें इनकी, तो ये इनका जो पूरा लिविंग एडेप्टेशन है वो पानी के अंदर होता है। इनकी पूरी बॉडी या फिर मोर देन इनकी जो हाफ ऑफ the body है वो पानी के अंदर ही सबमर्ज रहती है थ्रू आउट their life. कुछ हाइड्रोफाइट्स के एग्जाम्पल्स हैं वाटर लिलीज, वाटर हाइसिंथ और हाइड्रिला। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पे बात की जा रही है the non green heterotrophic plants of plant kingdom are, यानी कि प्लांट किंगडम के नॉन ग्रीन हेटेरोट्रॉपिक प्लांट कौन से हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा बी, फंजाई। अब देखो, जो फंजाई होते हैं इनके अंदर क्लोरोफिल नहीं होता है, इस वजह से ये नॉन ग्रीन होते हैं और इसी के कारण ये फोटोसिंथेसिस की जो प्रोसेस है उसको नहीं कर सकते हैं, यानी कि ये जो है water, carbon dioxide, inorganic compound का यूज करके ऑर्गेनिक कंपाउंड सिंथेसाइज नहीं कर सकते हैं। अब आपका फंजाई के अंदर स्मट्स, रट्स, यीस्ट, मोल्ड और मशरूम, ये सारी की सारी स्पीसीज आती हैं। बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर मींस, यानी कि बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर का क्या मतलब होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी। इसका मतलब होता है एक नाम जिसमें कि आपका जीनस जेनरिक है और दूसरा आपका वैसा नाम जिसमें आप समझ लो कि स्पीसीज का जो नाम होता है वो बताया जाए। ठीक है, तो यहाँ पर दो पार्ट में जो है बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर में नाम रखा जाता है, जीनस एंड स्पीसीज।
Plant which bear naked seeds are grouped under which of the following category? वो प्लांट्स जिनकी जो सीड है वो किसी लेयर से प्रोटेक्टेड नहीं है, नेकेड है, ठीक है, खुली हुई है, तो वो किस कैटेगरी में रखे जाएंगे? आपका आंसर हो जाएगा बी, जिम्नोस्पर्म। अब देखो ये जो जिम्नोस्पर्म होते हैं इनकी जो सीड्स होती हैं वो नेकेड होती हैं, ठीक है, सो that हवा की तरफ खुली रहती हैं, डायरेक्ट फर्टिलाइजेशन के लिए कोई भी पॉलन हो यहाँ पे तो यहाँ पर वो डायरेक्ट उस सीड को फर्टिलाइज कर सके, इस कारण से जो है यहाँ पर इनके पास नेकेड सीड होती हैं। नेक्स्ट है modern classification is based on which of the following basis. तो यहाँ पे देखो जो मॉडर्न क्लासिफिकेशन किया गया है ऑर्गेनिज्म का वो किस आधार पे किया गया है, किस बेसिस पे किया गया है, तो आपका आंसर हो जाएगा फिलोजेनी। ठीक है, फिलोजेनी क्या होता है, देखो यहाँ पर एक पूरा का पूरा उस स्पीसीज की एंसेस्ट्रियल रिलेटिव्स कौन कौन से हैं और क्या क्या उस पर्टिकुलर स्पीसीज का फीचर है, तो यहाँ पर हम उन बेसिस पे अलग अलग ऑर्गेनिज्म को मॉडर्न क्लासिफिकेशन में uh, जो है वो डिफाइन करते हैं। Next, the first step in taxonomy. अब देखो टैक्सोनॉमी क्या है, ठीक है, बेसिकली यहाँ पे इस क्वेश्चन को थोड़ा समझो कि हम जब टैक्सोनॉमी यानी कि किसी आ, किसी ऑर्गेनिज्म का जब हम टैक्स नाम रखते हैं तो यहाँ पर टैक्सोनॉमी के तहत सबसे पहला जो स्टेप होता है वो हम क्या करते हैं, तो यहाँ पर सबसे पहले हम आइडेंटिफिकेशन करते हैं। बी, आइडेंटिफिकेशन जो है पहला स्टेप है। उसके बाद जब हम एक बार ऑर्गेनिज्म को आइडेंटिफाई कर लेंगे, इसके बाद हम उसके कैरेक्टर्स को नोट डाउन करके उन्हें क्लासिफाई करेंगे। Next question is the term phylum was given by whom. तो यहां पर देखो फाइलम जो टर्म है वो आपका दिया था हैकल ने, ठीक है, जो अर्नेस्ट हैकल हैं उन्होंने इस टर्म को क्वाइन किया था 1866 में। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि species is a group of organism which do which of the following activities. तो यहां पर स्पीसीज वो होती हैं जो इंटरब्रीड कर सके अपने ही स्पीसीज में फ्रीली, ठीक है। यहाँ पे समझो इंटरब्रीडिंग का मतलब क्या है, एक कोई पर्टिकुलर स्पीसीज है तो वो अपनी प्रजाति में ही जो है इंटरब्रीड करे, ठीक है, आपस में जो है उनका रिप्रोडक्शन हो इंटरब्रीड करके और वो इसी स्पीसीज को डेवलप करें, ऑफ ऑफ स्प्रिंग को डेवलप करें। आपसे नेक्स्ट पूछा जा रहा है natural system of classification is based on what. जो नेचुरल सिस्टम है, हमने मॉडर्न सिस्टम देखा क्लासिफिकेशन का फाइलोजेनी है, तो जो नेचुरल सिस्टम है वो किस बेसिस पे है, तो वो आपका फाइलोजेनी तो है लेकिन मॉर्फोलॉजी पे भी बेस्ड करता है कि उस पर्टिकुलर जो ऑर्गेनिज्म है उसकी ऑर्गेनाइजेशन क्या है, उसकी कैरेक्टराइजेशन क्या है, और साथ ही साथ यहाँ पर देखा जाएगा कि उसके रिलेशनशिप कैसे हैं और उसका कैरेक्टरिस्टिक क्या है। तो रिलेशनशिप भी यहाँ पर देखी जाएगी कि ये नहीं कि सिर्फ बॉडी की स्ट्रक्चरिंग ही देखी जा रही है, आपकी क्या रिलेशनशिप है, आप किस तरीके से जो एनवायरनमेंट है अपने आसपास का ऑर्गेनिज्म का वहां कैसे बिहेव कर रहा है, तो उस बेसिस पे भी ये क्लासिफिकेशन जो नेचुरल क्लासिफिकेशन है वो की जाती है। अब देखो general science में ही हम केमिस्ट्री सब्जेक्ट को डिस्कस करेंगे और इसके अंदर हम बात कर रहे हैं nature and composition of substances की। यहाँ पे पूछा जा रहा है कि name the scientist who stated that matter can be converted into energy, यानी कि हम मैटर को जो है एनर्जी में कन्वर्ट कर सकते हैं, ये किसने कहा था? तो देखो आपका जो आंसर है वो हो जाएगा आइंस्टीन। आइंस्टीन ने यहाँ पर देखो 1905 में जो उनकी थ्योरी आई special theory of theory of special relativity, उसके अंदर कहा कि हम किसी भी मैटर को एनर्जी में कन्वर्ट कर सकते हैं। Next, sodium carbonate crystal loses water molecule and this property is called what? जो सोडियम कार्बोनेट होता है, जो उसके क्रिस्टल्स होते हैं वो वाटर मॉलिक्यूल को लूज कर देते हैं, यानी कि वाटर मॉलिक्यूल्स उनके अंदर से इवेपोरेट आउट हो जाता है। तो इस इस प्रॉपर्टी को हम क्या कहेंगे? तो इसको हम कहेंगे इफ्लोरोसेंस। तो इफ्लोरोसेंस जो होता है उसमें जो आपका वाटर मॉलिक्यूल्स होता है वो आ, वो आपका उस कंपाउंड से बाहर निकल जाता है, वो जो क्रिस्टल्स होते हैं वो उसको लूज कर देते हैं और मोनोहाइड्रेट फॉर्म में आ जाते हैं। तो अब सोडियम कार्बोनेट की अगर हम बात करें तो सोडियम कार्बोनेट को आप वॉशिंग सोडा के नाम से भी जानते हो, तो यहाँ पर उसी की बात की जा रही है। Next, the law of constant proportion, ठीक है, तो ये जो लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रपोर्शन है इसे किसने प्रपोज किया था? आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पे प्राउस्ट। प्राउस्ट ने कहा था यहाँ पे नाइन सेवनटीन नाइंटी फोर में जो उनका काम था बेसिकली सल्फाइड, मेटल ऑक्साइड और सल्फेट्स के ऊपर, तो उन्होंने ही कहा था कि ये इस पर्टिकुलर लॉ के तहत जितने भी केमिकल कंपाउंड हैं उसमें हमेशा जो है जो सेम एलिमेंट है वो आपस में कंबाइंड रहेगा उतने ही mass, same proportion of mass के हिसाब से, और इसे हम प्राउस्ट लॉ के नाम से भी जानते हैं। यहाँ पे पूछ रहे हैं the best standard of atomic masses, यानी कि एटॉमिक मास का सबसे बेस्ट स्टैंडर्ड क्या है? तो आपका आंसर हो जाएगा ए, कार्बन 12। अब कार्बन 12 की अगर बात करूं तो ये कार्बन 12 जो पूरा का पूरा ये कंपाउंड है ये बना हुआ है six pro six proton, six neutron और सिक्स इलेक्ट्रॉन के आपके कॉम्बिनेशन से, और जो कार्बन 12 का जो एग्जैक्ट मास है वो है आपका 12 डाल्टन्स, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि one A M U is equal to which of the following. तो one A M U is equal to one point six six into ten की पावर ट्वेंटी फोर ग्राम, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम एस्ट्रॉन एटॉमिक मास यूनिट में देखें तो बेसिकली कार्बन का one half of the mass is equal to one A M U.
नेक्स्ट क्वेश्चन में बात की जा रही है the substance that are composed of two or more different element in a fixed proportion by mass. वो सब्सटेंस जो दो और दो से ज्यादा एलिमेंट से मिलके बने हैं, लेकिन जो उनका मास है वो जितने भी एलिमेंट है वो एक फिक्स्ड प्रपोर्शन में है उस सब्सटेंस के अंदर, तो उसको हम कहेंगे क्या? कंपाउंड। कंपाउंड कहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप एग्जाम्पल के रूप में देखो, जैसे कैल्शियम कार्बोनेट है, ठीक है, तो इसके अंदर फिक्स प्रपोर्शन है बाय मास, किसका किसका? कैल्शियम का, कार्बन का और ऑक्सीजन का। क्या है यहाँ पे three ten is to three is to twelve की रेशियो से यहाँ पे इनका जो प्रपोर्शन है कैल्शियम कार्बोनेट के अंदर फिक्स कर दिया गया है। अगर हम इस प्रपोर्शन में चेंज लाएंगे तो ये जो ये जो आपका कंपाउंड है ये बदल जाएगा, फिर ये कैल्शियम कार्बोनेट नहीं रहेगा। तो यही चीज बताई जा रही है फिक्स्ड प्रपोर्शन से कि ये फिक्स्ड प्रपोर्शन के हिसाब से ही रहेगा, तभी वो पर्टिकुलर कंपाउंड में थोड़ी सी भी चेंज आती है तो यहाँ पे वो कंपाउंड बदल जाएगा। Next, the product of equivalent weight and valency of an element is equal to what? यानी कि जो प्रोडक्ट है आपका, ठीक है, और उसका जो इक्विवेलेंट वेट है और वैलेंसी है वो किस चीज के बराबर है? तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा एटॉमिक वेट। अब देखो ये क्वेश्चन बेसिकली यहाँ पे आपसे एटॉमिक वेट का फॉर्मूला जानना चाह रहा है। तो अब देखो यहाँ पे atomic weight plus valency is equal to equivalent weight of atomic weight, ठीक है। तो यहाँ पर एक एग्जांपल से हम समझेंगे। अब जैसे देखो कैल्शियम का एटॉमिक वेट होता है 40 ग्राम, ठीक है, उसकी वैलेंसी है 2। अब यहाँ पे इक्विवेलेंट वेट कितना होगा आपका कैल्शियम का, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमने 42 से डिवाइड किया है तो ऑलमोस्ट 20 ग्राम यहाँ पे इसका इक्विवेलेंट वेट आ गया है। तो यही चीज आपसे इन टर्म्स ऑफ सेंटेंसेस पूछी जा रही थी। अब देखो ज्योग्राफी सब्जेक्ट है और इसमें हम यूनिवर्स और सोलर सिस्टम देख रहे हैं। यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि how many kilometres are represented by 12 degree of latitude, ठीक है। तो यहाँ पर जो है 12 जो लैटिट्यूड है, डिग्री ऑफ लैटिट्यूड, उस पे कितना किलोमीटर रिप्रेजेंट किया जाएगा, तो आपका हो जाएगा 111 किलोमीटर। अब देखो ये एक अप्रॉक्स वैल्यू है, क्योंकि धरती हमारी एक एलिप्सॉइड शेप में है, तो इस वजह से इक्वेटर के पास आप देखोगे कि 110.5 kms देखने को मिलेगा और इक्वेटर जो पोल्स के पास जब हम जाएंगे तो ये डिस्टेंस आपकी अप्रॉक्स 111.6 किलोमीटर के हिसाब से देखने को मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है the average distance between sun to earth, sun और अर्थ के बीच की एवरेज डिस्टेंस कितनी है? आपका आंसर हो जाएगा ए 150 मिलियन किलोमीटर्स की है ये, ऑलमोस्ट 93 मिलियन माइल्स, जिसे हम वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट भी कहते हैं।
Now which of the following is present in largest amount in term of percentage by mass in earth crust? अब देखो हमने लास्ट सेशन में क्वेश्चन डिस्कस किया था, तो उसमें हमने बात की थी कि कौन सा मेटल अर्थ क्रस्ट में सबसे ज्यादा है, तो हमने देखा था दैट वाज एल्यूमिनियम। ठीक है, यहाँ पे पूछा जा रहा है कि कौन सा ऐसा यहाँ पे लार्जेस्ट अमाउंट ऑफ मास में प्रेजेंट है, कौन सा सब्सटेंस यहाँ पे, ठीक है, अर्थ के क्रस्ट में। तो आपका आंसर हो जाएगा बी, ऑक्सीजन। ऑक्सीजन का परसेंटेज बाय मास सबसे ज्यादा होता है, ऑलमोस्ट हाफ ऑफ द जो अर्थ क्रस्ट है उसमें आपका ऑक्सीजन का मास मिलेगा। Next question, the difference in duration of day and night, यानी कि ड्यूरेशन ऑफ डे और नाइट की जो डिफरेंस है as we move from where, ये बढ़ती जाती है। ठीक है, तो यहाँ पर बेसिकली पूछा जा रहा है कि आप वेस्ट टू ईस्ट जाते हो या पोल से इक्वेटर या इक्वेटर से पोल आते हो, तो आपको कब ये जो डे और नाइट की जो ड्यूरेशन है, जो आप कह लो कि जो लेंथ है एक तरीके की, दिन लंबा और रात छोटी या रात छोटी या दिन लंबा, तो ये डिफरेंस जो है वो आपको कब देखने को मिलता है। तो ये आपका जब हम इक्वेटर से पोल्स की तरफ जाते हैं तो यहाँ पर आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा। देखो क्या होता है कि जैसे कि हम मूव करेंगे तो जो लैटिट्यूड है, जब हम इक्वेटर से मूव करते हैं पोल्स की तरफ तो यहाँ पर जो लैटिट्यूड है वो बढ़ता जाता है। ठीक है, तो हम देखेंगे कि आप अक्सर देखोगे कि जब हम इक्वेटर से पोल की तरफ मूव आउट करेंगे तो जो दिन और रात का ड्यूरेशन है, जो उसका समय है, जो टाइम पीरियड है, उसमें आपको परिवर्तन दिखेगा। Next question, the sun is never overhead at any time in which of the following zone? यानी कि जो सन की वर्टिकल रेज हैं वो इन दिए गए जोन्स में से किस जोन में डायरेक्ट ओवरहेड वहां पर नहीं पड़ती हैं। ठीक है, तो आपका आंसर हो जाएगा बी वन टू एंड थ्री, यानी कि south temperate zone, north temperate zone और नॉर्थ फ्रिजिड जोन में आपकी कभी भी सन जो है वो वर्टिकल तरीके से आपको इन तीनों जोन्स में देखने को नहीं मिलेगा। Next question, which one among the following statement is not correct? ठीक है, हमें पता लगाना है कि दी गई स्टेटमेंट में से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है। तो यहां पर देखो पहली स्टेटमेंट कह रही है कि solar noon occurs simultaneously at location with the same longitude. ठीक है, जो सोलर नून है वो आपका जो जितनी भी लोकेशंस हैं जो सेम लॉन्गिट्यूड पे लाई करती हैं वहां पे साइमल्टेनियसली मतलब साथ ही में अकर होता है। नेक्स्ट पूछा जा रहा है, यहाँ पे कहा जा रहा है कि one meridian which is directly under the sun experience solar noon at a given. जो मेरिडियन है आपका वन मेरिडियन, वहां पर जो सन है वो एक एक स्पेसिफिक समय पर वहां पे आफ्टरनून देखने को मिलता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है places having same longitude experience solar noon at different times.
जो भी प्लेसेस सेम लॉन्गिट्यूड पर जो है लाई करती हैं वहां पर हमें अलग-अलग समय पे दोपहर देखने को मिलती है। नेक्स्ट कहा जा रहा है कि सोलर नून अगर different time at different location with same latitude, ठीक है। तो यहाँ पे देखो जो गलत चीज बताई गई है वो आप, वो है आपकी सी। जो भी जगहें सेम लॉन्गिट्यूड पर लाई करती हैं वहां पर एक ही समय पर एक ही साथ एक ही टाइम पे यहाँ पर आपको दोपहर यानी कि सोलर नून देखने को मिलेगा। Next question, variation in length of day time and night time from season to season are due to which of the following factor. अब देखो जैसे कि अभी प्रेजेंट में, अ, इंडिया के अंदर, अ, नॉर्थ इंडिया के अंदर अभी, अ, ठंडियों का मौसम आ रहा है, तो आप देखोगे कि जो दिन का आपकी लेंथ है वो कम हो गई है, श-, रात जो है वो जल्दी हो जाती है, यानी सनसेट जल्दी हो जाता है। तो यहाँ पर ये पूछा जा रहा है कि जो डे और नाइट की लेंथ है वो सीजन के हिसाब से दिए गए फैक्टर्स में से किस पे जो है यहाँ पर आपका, अ, डिपेंड करती है। तो आपका आंसर हो जाएगा B, the earth revolution around the sun in elliptical manner. जो हमारी धरती सन के चारों तरफ एक इलेप्टिकल मैनर में घूमती है, उस, उस वजह से जो है यहाँ पे सीजन देखने को मिलते हैं, और वही वन ऑफ एक रीजन है जिसकी वजह से हम देखते हैं कि अलग-अलग सीजन में अलग-अलग ड्यूरेशन के जो है दिन और रात होते हैं। क्योंकि यहाँ पर देखो जो सन की सन रेज की जो इंटेंसिटी है किसी भी लोकेशन पे वो बदल जाती है सीजन्स बदलने के साथ, और इसी कारण से जो ड्यूरेशन है डे और नाइट का वो भी बदल जाता है। आगे बढ़ने से पहले यहाँ पे एक इंफॉर्मेशन है। सी, जो भी स्टूडेंट्स 2024 की SSC एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए है SSC जनरल अवेयरनेस टारगेट 2024। इस कोर्स के अंदर आपको रिकॉर्डेड लेक्चर्स मिलेंगे और उन लेक्चर्स की पीडीएफ भी प्रोवाइड कराई जाएंगी। साथ ही साथ आपको लाइव प्रॉब्लम सॉल्विंग सेशंस यहाँ पे प्रोवाइड किए जाएंगे। उसके बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की डिटेल एनालिसिस और डिस्कशन और 10 मॉक टेस्ट पेपर भी आपको इस कोर्स के अंदर मिलेंगे। कोई भी और आपको क्वेश्चन हो, क्वेरी हो, आप हमारे इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, यहाँ आपको सब डिटेल्स मिल जाएंगी। नाउ अब हम डिस्कस करने वाले हैं Polity सब्जेक्ट, और इसमें हम पढ़ रहे हैं evolution of Indian constitution. अब यहाँ पे देखो असर्शन में पूछा जा रहा है कि the government of India act 1919 was passed by British parliament to introduce the dyarchy in provincial government, यानी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 के तहत यहां पर प्रोविंशियल लेवल पे यानी कि जो स्टेट्स हैं वहां पर डायआर्की को इंट्रोड्यूस किया गया। Reason, Montagu Chelmsford Reform Committee has recommended the introduction of dyarchy in provincial government.
रीजन ये कह रहा है कि जो मॉन्टेगो कैम्पफोर्ड रिफॉर्म कमेटी थी उन्होंने ये जो इंट्रोडक्शन है डायआर्की का प्रोविंशियल लेवल पे उसको रिकमेंड किया था। तो देखो आपका आंसर हो जाएगा ए, दोनों ही यहाँ पर असर्शन और रीजन सही है। ठीक है, 1919 के तहत यहाँ पे जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आया था, यहाँ पर आपका प्रोविंशियल सब्जेक्ट, प्रोविंशियल लेवल पे जो सब्जेक्ट्स थे उनको रिजर्व और ट्रांसफर लिस्ट, लिस्ट में डिवाइड किया गया। उसके बाद यहाँ पे टू क्लास ऑफ एडमिनिस्ट्रेटर्स जो है क्रिएट किए गए, एक एग्जीक्यूटिव काउंसिल और एग्जीक्यूटिव मिनिस्टर्स। ठीक है, इंप्लीमेंटेड डायआर्की जो है 8 प्रोविंसेस में ले आई गई, Assam, Bihar, Bengal, Orissa, central provinces, United Provinces, Bombay, Madras और पंजाब के अंदर। Next, consider the following statements. क्या है ये? The regulating act of 1773 was passed by British Parliament in order to which of the following. तो इन ये 1773 का जो एक्ट है वो ब्रिटिश पार्लियामेंट ने किस मोटिव से पास किया था? पहला, इस्टेब्लिश, ये आपका parliamentary control over the administration of East India Company territory in India. दूसरा है make the governor of Bengal as governor general of Bengal और end the dual system of administration in India. ठीक है, तो आपका आंसर हो जाएगा ए। देखो जब 1773 आया तो फॉर द फर्स्ट टाइम यहाँ पर जो ईस्ट इंडिया कंपनी की टेरिटरी है इंडिया के अंदर, उसके ऊपर यहाँ पर पार्लियामेंट्री कंट्रोल एस्टैब्लिश करने की कोशिश की गई। साथ ही साथ हमने देखा था कि गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल को governor general, sorry governor of Bengal को गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बना दिया गया। ठीक है, और जो ड्यूअल सिस्टम रॉबर्ट क्लाइव में स्टार्ट किया था उसको भी यहाँ पर खत्म कर दिया गया। वॉरेन हेस्टिंग थे हमारे पहले गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल। ठीक है, next question, the first definite step to provide parliamentary control over East India Company was taken by which of the following act? ठीक है, definite step to provide parliamentary control की बात की जा रही है, तो अभी हमने देखा रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773। बेसिकली देखो जो ये 1773 का एक्ट आया था, इसके तहत यहाँ पर कई सारे जो है आपके, जो रेवेन्यू सिस्टम है, जो आपका जमींदारी सिस्टम है, इन सारी चीजों में बदलाव ले आया गया था। नेक्स्ट पूछ रहा है Montagu Chelmsford report form on the basis of which of the following. ठीक है, तो यहाँ पर जो इनकी रिपोर्ट थी वो आपकी देखो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 के ऊपर जो है वो फॉर्म की गई थी बेसिकली पूरी रिपोर्ट। और इसमें यहाँ पर देखो इस रिपोर्ट का जो नाम पड़ा वो उस समय के जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे एडविन मॉन्टेगो और उस समय के जो वॉइसरॉय थे लॉर्ड कैम्सफोर्ड, इनके नाम पर रखा गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन में असर्शन कह रहा है कि the government of India act 1935 and the constitution of India, ठीक है, आर बोथ लेंथी डॉक्यूमेंट्स। यानी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 और अपना जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है दोनों ही बहुत ही लेंथी डॉक्यूमेंट है। रीजन कह रहा है the government of India act 1935 was taken as model and substantially incorporated in the Indian constitution. ठीक है, यानी कि ये, ये जो 1935 का एक्ट है उसको एज अ मॉडल लिया गया और बहुत सारी चीजें इनकॉर्पोरेट की गई कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के अंदर। तो आपके दोनों ही असर्शन और रीजन सही हो जाते हैं। ठीक है, हम एग्जैक्ट रेप्लिका तो नहीं कहेंगे आपका गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 का जो प्रेजेंट कॉन्स्टिट्यूशन है, बट बहुत सारी चीजें जो हैं हमने आ, क्या कहते हैं 1935 का जो एक्ट है उससे जो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ली हैं, जैसे कि आपका इमरजेंसी प्रो, जो प्रोविजंस हैं उनको भी। ठीक है, नेक्स्ट है through which of the following were commercial activities of East India Company finally put to an end. कौन से एक्ट के तहत जो कमर्शियल एक्टिविटी थी ईस्ट इंडिया कंपनी की उसको खत्म कर दिया गया और उसको एक एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी बना दिया गया? तो आपका आंसर हो जाएगा सी, चार्टर एक्ट ऑफ 1833। अब देखो चार्टर एक्ट ऑफ 1833 ने जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया की मोनोपोली थी भारत के साथ ट्रेड करने की वो खत्म कर दी। अब यहाँ पे 1600 में क्वीन एलिजाबेथ ने ईस्ट इंडिया कंपनी को जो जो आपका रॉयल चार्टर है, ठीक है, उसके तहत यहाँ पे परमिशन दी थी कि ठीक है आप इंडिया से ट्रेड करोगे। और ईस्ट इंडिया कंपनी के पास अकेली एक ऐसी कंपनी थी जिसके पास ये मोनोपोली थी कि सिर्फ वही इंडिया से ट्रेड कर सकती है। लेकिन यहाँ पे चार्टर एक्ट 1833 आता है, वहां उसके बाद जो है जो ये पर्टिकुलरली मोनोपोली थी ईआईसी की उसको खत्म कर दिया गया, यानी कि वहां पे लंदन में रह रही और भी सारी कंपनीज जो है भारत आके अब ट्रेड कर सकती हैं। Which of the following vested the Secretary of State for India with a supreme control over government of India? ठीक है, तो ये जो प्रोविजन था कि जो Secretary of State for India रहेगा उसके पास ही गवर्नमेंट का जो इंडिया के अंदर गवर्नमेंट चल रही है उसका सुप्रीम कंट्रोल होगा, ये किसके तहत लाया गया था? तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट जो 1858 आया था उसके तहत ये जो है आपका सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को जो है पूरी पावर दी गई कि किस तरीके से वो इंडिया के अंदर गवर्नेंस को जो है वो रेगुलेट करेगा। और secretary of state British parliament का एक रिप्रेजेंटेटिव था। जब 1857 का रिबिलियन हुआ उसके बाद से जो है पूरी की पूरी जो टेरिटरी थी ईस्ट इंडिया कंपनी के अंदर उसको क्राउन ने टेक ओवर कर लिया।
Now homework question, see polity का क्वेश्चन है, which of the following are fundamental duties. दिए गए ऑप्शंस में से कौन सी फंडामेंटल ड्यूटीज हैं, कौन सी फंडामेंटल ड्यूटीज के प्रोविजन के तहत आती हैं? इसका आंसर आप सब कमेंट सेक्शन में करोगे। साथ ही साथ कोई भी डाउट हो तो वो भी आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। अगेन अगर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारी वेबसाइट parcham classes dot in पर जा सकते हो और जिन बच्चों के पास पीडीएफ बैंक है उसमें ये ऑटोमेटिक जो है इंक्लूड कर दी जाएंगी। So that's all for today, till then take care.